दोस्तों, अभी हम हैदराबाद के LV Prasad Eye Hospital के अपॉइंटमेंट कैसे बुक करते हैं ये देखेंगे। इसके लिए सबसे आसान तरीका है, आप किसी भी ब्राउज़र में LV Prasad eye hospital type करके सर्च कीजिए। फिर यहाँ पर देखिए मैप का पोर्टल में भी आप यहाँ से जा सकते हैं। यहाँ पर देखिए कॉल, चार्ट, डायरेक्शन, वेबसाइट, ये जो वेबसाइट है यहाँ से आप डायरेक्टली एल वी प्रसाद का वेबसाइट में एंटर कर सकते हैं। और नीचे आएंगे यहाँ पर से देखिए, यहाँ पर भी एल वी प्रसाद का Eye Hospital का जो वेबसाइट है यहाँ से सीधे इंटर करेंगे और ऊपर का जो ये वेबसाइट है वहाँ से भी जा सकते हैं। चलिए हम यहाँ से इंटर करते हैं। यहाँ पे इंटर करने के बाद इनका जो मेन पोर्टल है यहाँ पर आप पहुँच जाएंगे। देखिए हम LV Prasad Eye Hospital का जो पोर्टल है उसमें पहुँच गए हैं। अभी यहाँ पर जो पहला वाला सेक्शन आता है फाइंड ए डॉक्टर, यहाँ पर क्लिक करके आप किसी भी स्पेशलिटी का एक अच्छा सा डॉक्टर, आपकी पसंदीदा किसी डॉक्टर को चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए LV Prasad Eye Hospital का हैदराबाद, भुवनेश्वर, विशाखापट्टनम, विजयवाड़ा, ये चार जगह में इनका ब्रांच है। कई सारा ब्रांचेस हैं। हैदराबाद में चार पांच ब्रांच है और भुवनेश्वर में दो है, विशाखापट्टनम में भी शायद एक दो होगा और विजयवाड़ा में दो है। तो हम अभी मेन ब्रांच जो हैदराबाद में है, हैदराबाद का क्लिक करते हैं। यहाँ पर देखिए बंजारा हिल्स इसका मेन हॉस्पिटल है, इसको क्लिक करते हैं। यहाँ पर देखिए नीचे से आपको स्पेशलिटी सिलेक्ट करना होगा, आप कौन सा डिपार्टमेंट को दिखाना चाहते हैं, ग्लूकोमा, कैटारैक्ट, आईवीए। तो यहाँ पर देखिए आँखों के बारे में जितने प्रकार का डिपार्टमेंट होता है यहाँ पर आपको मिल जाएगा। बच्चों के लिए है, किसके बारे में है। तो देखिए यहाँ पर कैटारैक्ट, हाँ, कॉन्टैक्ट लेंस, तो हम कैटारैक्ट के बारे में सिलेक्ट करते हैं। जैसे ही उसमें क्लिक करेंगे देखिए ये सारा जो डॉक्टर है, डॉक्टर अमृता मोहंती, डॉक्टर अनिल के मंडल, ये सारे जो डॉक्टर्स हैं ये हमारे देश का हर एक जगह से वहाँ पे जाके सर्विस में हैं, क्योंकि एल वी प्रसाद बहुत ही रेपुटेड एक Eye Hospital है और इंडिया के टॉप डॉक्टर्स ही वहाँ पर सर्विस में रहते हैं। एक आपको एम्स में मिलेगा, दूसरा एल वी प्रसाद में और तीसरा आपको शंकरा नेत्रालय। इन तीनों हॉस्पिटल में आपको इंडिया के टॉप मोस्ट वांटेड जो आई डॉक्टर होता है यहीं पर आपको मिल जाएगा। तो इस प्रकार से आप डॉक्टर चूज़ कर सकते हैं, ठीक है, किसी भी डिपार्टमेंट का। तो चलिए हम अभी अपॉइंटमेंट बुक करते हैं। डॉक्टर फाइंड डॉक्टर में बिना क्लिक किए, उसके नीचे देखिए अपॉइंटमेंट का सेक्शन है, इस पर नो मोर में क्लिक करेंगे। यहाँ पर बहुत सारा ब्रांच है, देखिए हैदराबाद का, भुवनेश्वर का, विशाखापट्टनम, विजयवाड़ा। तो हम हैदराबाद में जो मेन हॉस्पिटल है बंजारा हिल्स में, यहाँ पर क्लिक करेंगे।
फिर ये देखिए उनका कॉन्टैक्ट नंबर आ गया। ये ऊपर का जो ये नंबर है, ये नंबर आपको मोबाइल में टाइप करके कॉल करना होगा। ज़ीरो फोर ज़ीरो ये हैदराबाद का कोड है और पीछे का जो ये नंबर है six eight one zero two zero two zero, ये उनका नंबर है लैंडलाइन का। यहाँ पर कॉल करके आपको अपॉइंटमेंट लेना होगा। ये देखिए सोमवार से लेके शनिवार को, रविवार को बंद रहता है अपॉइंटमेंट के बारे में। ये जो डिपार्टमेंट है ये रविवार को बंद रहता है। और इमरजेंसी जो पेशेंट एडमिट रहते हैं सिर्फ वही लोग रविवार को हॉस्पिटल में रहते हैं, बाकी जो आउट पेशेंट सर्विस है ये रविवार को बंद रहता है। और सुबह सात बजे से शाम को साढ़े पाँच बजे के बीच में ही आपको ये कॉल करके अपॉइंटमेंट लेना होगा। और ये जो नीचे देखिए ये एड्रेस है, जब आप जाएंगे इसी एड्रेस पर आपको जाना होगा। Kalamanji Reddy campus, LV Prasad Marg, Banjara Hills, Hyderabad five zero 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 three four. और नीचे का जो ये है ईमेल आईडी, ईमेल आईडी में यहाँ पर आप ईमेल करके भी अपॉइंटमेंट ले सकते हैं और फ़ोन कॉल के द्वारा भी अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। तो अपॉइंटमेंट देखिए, ये एक प्राइवेट हॉस्पिटल है। प्राइवेट हॉस्पिटल होने के कारण आपको घुमाएगा नहीं। देखिए हमारे देश में नंबर वन Eye Hospital है AIIMS, doctor RP centre for ophthalmic sciences. ये देश का एक नंबर Eye Hospital है। पर वहाँ पे क्या है, आपको अपॉइंटमेंट मिलना बहुत ही मुश्किल हो जाता है और कुछ कुछ डिपार्टमेंट वहाँ पे है नहीं आँखों के बारे में। बाकी सबके बारे में परफेक्ट है, पर आँखों के बारे में दो चार डिपार्टमेंट वहाँ पे कम है अभी भी। और ये एक प्राइवेट हॉस्पिटल होने के कारण आपको घुमाएगा नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा एक दो दिन के अंदर ही आपको अपॉइंटमेंट मिल जाएगा और इमरजेंसी है तो आपको उसी दिन मिल जाएगा और नॉर्मल केस में आपको एक दो दिन के अंदर ही अपॉइंटमेंट मिल जाएगा। और ये प्राइवेट हॉस्पिटल है पर यहाँ पर हर कोई आदमी इलाज कर सकता है, इतना ज़्यादा चार्ज भी नहीं लेते ये लोग, क्योंकि मैंने एक बार यहाँ पे विजिट किया था, ठीक है, कई साल पहले। ट्रीटमेंट भी अच्छा है और उतना कॉस्ट भी ये लोग चार्ज नहीं करता है, ताकि हर कोई आदमी यहाँ पे ट्रीटमेंट कर सके, इतना सा चार्ज ले ले लेते हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा गरीब जो होते हैं उन, उनको फ्री में, बिल्कुल फ्री में इलाज यहाँ पर किए जाते हैं। और ये वर्ल्ड क्लास एक Eye Hospital है। देखिए यहाँ पर आप जब जाएंगे तो हैदराबाद में जाने के बाद आप हैदराबाद में फ़्लाइट से, बस या ट्रेन में जाएंगे तो कच्चीगुड़ा, सिकंदराबाद, इनमें से किसी भी स्टेशन में आपको जाना होगा। तो मान लीजिए आप कोई भी स्टेशन में चले गए, तो सबसे आसान तरीका ये जो मेन हॉस्पिटल है यहाँ पर पहुँचने के लिए आप मेट्रो में जाएंगे, सबसे आसान तरीका होता है। देखिए आप किसी भी स्टेशन में, बस स्टेशन में, कहीं से भी आके आप किसी भी मेट्रो में उठ जाइए, ठीक है। फिर आपको मेट्रो का एक जो मैप होता है आपको गूगल में डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। आपको जाना है जुबिली हिल्स पर, याद रखिएगा जुबिली हिल्स। जो जुबिली हिल है ये हैदराबाद का Banjara Hills LV Prasad eye hospital से केवल दो किलोमीटर दूर पर है। वहाँ से आप 10 से 20 रुपए दे के ऑटो में आसानी से आ सकते हैं, और टैक्सी में आएंगे तो 50 रुपए या 100 रुपए लेगा, ठीक है। और बस में, ऑटो में 10 रुपए बस में, 20 रुपए ऑटो में, सीधा आपको हॉस्पिटल के सामने उतार देगा। जुबिली हिल्स आप किसी भी जगह पे जाइएगा, वहाँ से आपको जुबिली हिल्स का मेट्रो लेना है, ठीक है। मेट्रो का जंक्शन होता है, हैदराबाद में कई सारा लाइन्स है, ठीक है। तो उस हिसाब से आपको मेट्रो में जंक्शन में चेंज करना होगा। फिर वहाँ से आपको जुबिली हिल्स के लिए जो भी है वहाँ पे अगर सीधा मिल जाएगा तो सही है, अगर नहीं मिला तो जंक्शन में चेंज करके फिर आप जुबिली हिल्स के लिए आ, मेट्रो पकड़ लीजिएगा। ये सबसे आसान तरीका होता है आने जाने के लिए। और क्योंकि ये अच्छा खासा सिटी है, देश का एक भीड़ भड़ा भी रहता है, बड़ा भी है, और दूसरे शहर से भीड़ कम कम ही रहता है, पर आसान है यहाँ पे। यहाँ पर घूमना बहुत ही आसान है। साउथ इंडिया में आ, बोले तो आप किसी भी सिटी में जाइए, बहुत ही आसान रहता है। हमारी उत्तर भारत में, पश्चिम भारत में जिस प्रकार से हम मेंटेनेंस करते हैं सिटी को, यहाँ पे ऐसा नहीं होता है। यहाँ पे बहुत ही वेल मेंटेन्ड है और मददगार होते हैं वहाँ के लोग, बहुत ज़्यादा होते हैं। मैं बुराई नहीं कर रहा हूँ किसी दूसरे जगह का, पर साउथ इंडिया जो हमारे देश का एक अंग है, ये ऐसा ही एक अंग है, हमें तरह तरह के शिक्षा देते रहते हैं और इससे हम दुखी भी नहीं होते हैं, बहुत अच्छे हैं। तो आप जुबिली हिल्स पर जाइएगा, ठीक है। वहाँ पे जाने के बाद दो किलोमीटर कोई चाहे तो, तो वॉकिंग करते करते पहुँच सकते हैं। एक झील होगा, झील के किनारे से आप जाइएगा, ठीक है। सीधा रोड गया है, ये LV Prasad Eye Hospital जो मेन हॉस्पिटल है, ये जो बिल्डिंग दिख रहा है, सीधे यहाँ आप पहुंच सकते हैं। यही कुछ 10 से 15 मिनट लगेगा। पैदल अगर आप जाएंगे तो 10 से या 15 मिनट, इससे ज़्यादा नहीं लग, लग पाएगा, ठीक है। और अगर ऑटो में जाएंगे तो 20 रुपये में आप पहुंच जाएंगे। तो ये था LV Prasad Eye Hospital का अपॉइंटमेंट के बारे में थोड़ा सा जानकारी। तो ये जो नंबर है यहाँ पर आप कॉल कर कॉल करके अपॉइंटमेंट ले सकते हैं, और नीचे जो ये ईमेल आईडी है यहाँ पर भी आप ईमेल करके अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। ये होता है LV Prasad Eye Hospital में अपॉइंटमेंट लेने का तरीका। टेंशन नहीं है, गरीबों के लिए फ्री से फ्री और कम खर्चे में इलाज करते हैं, वो भी वर्ल्ड क्लास, कोई फ़र्क नहीं होता है। पैसा कम है इलाज खराब होगा ऐसा बिल्कुल नहीं होता यहाँ पे, ठीक है। कम से कम साउथ इंडिया में ऐसा कभी नहीं होता है, हमारे यहाँ होता है पर वहाँ पे ऐसा नहीं होता है।
और जो आमिर रहते हैं, देखिए वीआईपी एक हॉस्पिटल है, ये ये वर्ल्ड क्लास हॉस्पिटल है। यहाँ पे ट्रीटमेंट बहुत ही अच्छी तरीके से ट्रीटमेंट की जाती है, ठीक है। और जो कम पैसे वाले हैं उनके लिए भी वीआईपी होता है, जो पैसे वाले हैं उनके लिए भी वीआईपी होते हैं। और रही बात, अगर कभी ऑपरेशन हो गया, आपको एक दिन या दो दिन के लिए रुकना पड़ेगा, उस स्थिति में आपको जो रूम दिया जाएगा वो जनरल वार्ड भी होता है, प्राइवेट वार्ड भी होता है। उसका जो फर्क होता है वो थोड़ा ऊपर नीचे होता है, क्योंकि जाहिर सी बात है जो ज़्यादा पैसा देगा उसके लिए अच्छा सा बेड का इंतजाम किया जाएगा। और इसके लिए कोई बुराई नहीं है, कोई भी जा सकते हैं। फर्स्ट क्लास, एकदम फर्स्ट क्लास ट्रीटमेंट होते हैं, ठीक है। दूसरे ब्रांच में आप जा सकते हैं, पर ये मेन हॉस्पिटल है एलवी प्रसाद का, यहाँ पर सबसे ज़्यादा आपको ट्रीटमेंट का सुविधा मिल पाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं और अपॉइंटमेंट बुक करके ही जाना सही रहता है मेरे ख्याल से। किसी भी हॉस्पिटल में आप जब एक बड़े से बड़े हॉस्पिटल में जा रहा है, ठीक है, तो अपॉइंटमेंट बुक कर लेना सही रहता है। और ऐसे भी जा सकते हैं, ऐसा कोई बात नहीं, आप बिना अपॉइंटमेंट के भी जा सकते हैं, पर अपॉइंटमेंट बुक करना सही रहता है। और नंबर वन एम्स है, पर एम्स में क्या है, आपको अपॉइंटमेंट थोड़ा लेट में मिलता है। और एम्स में जो टेक्नोलॉजी है फिलहाल के समय में वो वर्ल्ड क्लास है, बहुत ही उन्नत है, इसमें कोई दोहराई नहीं है, इसमें कोई संदेह नहीं है, ठीक है। आप किडनी के बारे में हो, लिवर, हार्ट, ब्रेन, ठीक है, किसी भी ट्रीटमेंट के बारे में हो, अगर एम्स में आपको बाय the by appointment मिल गया तो वहाँ जो ट्रीटमेंट होगा इंडिया में दूसरी जगह पे होना बहुत ज़्यादा पैसा लग जाएगा। वर्ल्ड क्लास फ्री में ट्रीटमेंट होते हैं एम्स में, और पूरा देश का लोग दिल्ली एम्स को ही टारगेट करते हैं, इसलिए थोड़ा अपॉइंटमेंट कम मिलता है। देखिए हमारे देश में 145 करोड़ लोग हैं, हर कोई ट्राई करता है हमारी फैमिली मेम्बर्स का एम्स में ट्रीटमेंट हो। तो इस हिसाब से देखिए एम्स में जो अपॉइंटमेंट है, अपॉइंटमेंट ये बहुत ही कम मिलता है। आप देख लीजिएगा आपके हिसाब से। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा comment करके जरूर बताइएगा। तो ठीक है, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।